यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ गनिमत ये रही कि गोली यूवक के कान को छू करके निकल गई और हमले के बाद तीनों बदमाश मौके से फरार हो गए घंटना के सूचना मिलते ही मौके पर पहुची पुलिस ने यूवक को इलाज के लिए अस्पताल भरती करवाया और अग्यात के खिलाफ मामला दर्ज कर गटना के जाज में जुट गई है